तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 4 मई 2023 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूं। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। क्या आप भी अपने बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं? आप अपनी जन्म कुंडली को पढ़ना चाहते हैं? आप ये जानना चाहते हैं कि कब आपका भाग्योदय होगा, कब आपकी नौकरी लगेगी, कब परिवार में खुशियां आएंगी, कब हमारे गम के बादल दूर होंगे, कब हम शादी कर पाएंगे, कब हम प्रेम संबंध में अच्छा समय बिता पाएंगे, कब हम देश विदेश की यात्रा कर पाएंगे। ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जो आपके दिमाग में होंगे, लेकिन उत्तर आपके पास नहीं है। तो मात्र 299 रुपीज़ में आप अपनी जन्म कुंडली बनवा सकते हैं, जो हिंदी और अंग्रेजी में आपको दी जाएगी आपके मोबाइल फ़ोन पर, यानी आपके WhatsApp नंबर पर या आपकी ईमेल आईडी पर। इसमें बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। आपका भविष्य, आपके लिए शुभ रत्न, आपके लिए शुभ पूजा, आपके लिए शुभ मंत्र, बहुत कुछ जिससे आप तरक्की कर पाएंगे। आपका जन्म क्यों हुआ है, उसका उद्देश्य क्या है, ये सब कुछ आपको इस जन्म कुंडली में मिल जाएगा। आप ऑर्डर करें दिए गए नंबरों पर और इसका कोड है L1। L1 लिखकर आपको भेजना है और आप देखेंगे कि आपकी कुंडली अगले 72 आवर्स में आपके पेमेंट करने के बाद 72 आवर्स में आपके पास आपके मोबाइल पर या आपकी ईमेल आईडी पे होगी। तो अगले 10 साल का प्रेडिक्शन जानने के लिए अभी ऑर्डर करें। अब बात करते हैं राशिफल की। सूर्योदय होगा पाँच बज के सैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा छह बज के छप्पन मिनट पर। तिथि है शुक्ल पक्ष चतुर्दशी, नक्षत्र है चित्रा, वार गुरुवार, चंद्र राशि कन्या नौ बज के तीस मिनट ए एम तक, फिर तुला। अभिजीत मुहूर्त है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के चौवालीस मिनट पी एम तक। मेष राशि, आज आपका जीवन साथी से बड़ा सहयोग रहेगा, एक दूसरे की बात मानेंगे, आपकी, आपको एक दूसरे का प्यार मिलेगा, एक दूसरे का साथ मिलेगा, रोमांटिक मूड होगा। पढ़ाई लिखाई बच्चों की अच्छी होगी, आपको व्यापार में कोई अच्छा साझेदार मिल सकता है, जमा पूंजी बढ़ने का समय है। अच्छा निवेश करने के लिए शुभ समय नहीं है, निवेश इन्वेस्टमेंट सोच समझ कर करिएगा। स्वास्थ्य खराब रह सकता है, खाने पीने के मामले में सावधान रहें, रोजाना नियमित व्यायाम करें, किसी महिला को ना सताएं, महिलाओं से अच्छा व्यवहार रखें।
वृषभ राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से किसी लंबी यात्रा पर जाएंगे। खिलाड़ी लोग खेल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, मान सम्मान पदक जीतेंगे। मिथुन राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है, नौकरी के लिए अच्छा है, बिजनेस के लिए अच्छा है, सब प्रकार की छोटी बड़ी खुशियों के लिए अच्छा है, घूमने फिरने के लिए अच्छा है, मौज मस्ती के लिए अच्छा है, शॉपिंग के लिए अच्छा है। हर तरफ से आपको सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध वैवाहिक जीवन में ठीक रहेंगे। कर्क राशि, आज का दिन तनाव और समस्याओं से मुक्ति पा लेने का है। परिवार और मित्रों के साथ आनंदित रहने का है। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक उत्सव में भाग लेने का है। कोई नया वाहन इत्यादि खरीदने का है। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। अपनी जमा पूंजी बढ़ाने का अच्छा दिन है। सिंह राशि, आप थकान और आलस के शिकार होंगे। आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कड़ी मेहनत करवाएगा। आपको जीवन साथी से रिश्ते बढ़िया बने रहेंगे। बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी। कन्या राशि, आज का दिन जोश और हिम्मत से कुछ असाधारण कार्यों को करने का है, छोटी बड़ी यात्राएं करने का है। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। तो वाहन इत्यादि खरीदना चाहते हैं तो उसे स्थगित करें। आपके संबंध जीवन साथी से तनावग्रस्त हो सकते हैं। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार। तुला राशि, आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आप समाज में मान सम्मान की प्राप्ति करेंगे। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। यह समय शेयर मार्केट सट्टेबाजी में लाभ कमाने का है। आज आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर प्रसन्नतादायक दिन रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लें। वृश्चिक राशि, आपका व्यय बढ़ेगा, आय से अधिक खर्चा होगा, थोड़ा सा ध्यान से पैसा खर्च करिएगा। छोटे भाई बहन नुकसान पहुंचा सकते हैं। आपके जीवन साथी से संबंधों में कड़वाहट आ सकती है। स्वयं पर नियंत्रण रखें, वर्त के वाद विवाद से बचे। आपके घर में आज थोड़ा सा अशांति हो सकती है। स्वास्थ्य को लेकर सावधान है। धन का निवेश सोच समझ कर करें।
धनु राशि, आय और व्यय समान रहेगा। आज आपकी आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, प्रेम संबंध में सुधार होगा, लंबी यात्राएं रद्द होंगी। विद्यार्थी पढ़ाई लिखाई में ग्रुप स्टडी करके या सीनियर से कुछ मदद लेकर पढ़ाई लिखाई को आगे बढ़ाएंगे। घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसे स्थगित कर दें। मकर राशि, आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, आपकी आपकी चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, महत्वपूर्ण लोगों का साथ मिलेगा, आपकी कार्य की स्थिति सुधर सकती है, माता पिता के स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखें, विद्यार्थी अध्ययन कार्य में एकाग्रचित होंगे, जीवन साथी के नाम पर संपत्ति मिल सकती है, जीवन साथी की तरक्की से दिल खुश होगा, आप रोमांटिक मूड में होंगे, जीवन साथी का आनंद मिलेगा। कुंभ राशि, आपके लिए दिन शुभ है, आप उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा, जीवन साथी से रिश्ते बिगड़ सकते हैं, सावधान रहें वरना भविष्य में कड़वाहट आ सकती है। आप की संतान की, की ओर से आपको शुभ समाचार मिल सकते हैं, पुरस्कार मिल सकता है, समाज में मान सम्मान मिल सकता है, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। मीन राशि, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय सावधान रहें, धन का निवेश करने के लिए समय शुभ नहीं है, जीवन साथी से तालमेल बिठाकर रखें, कुछ अनावश्यक तनाव रह सकता है, अनावश्यक वाद विवाद से बचे, प्रेम संबंध में दिन सामान्य रहेगा। हनुमान जी की उपासना और शिव जी की उपासना करिएगा, सभी काम बनेंगे। किसी भी मंदिर में जाकर केला या पीले केले या चने की दाल दान देना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं आज की जानकारी की या महा उपाय की। प्रथम भाव, ये देखिए कुंडली आपके सामने है। प्रथम भाव यानी इसको हम बोलते हैं लग्न भाव। यहाँ पर अगर गुरु बैठे हुए हो और मजबूत स्थिति में हो तो व्यक्ति को क्या फल मिलेगा, आप अपनी जन्म कुंडली खोलकर देख सकते हैं। यहाँ पर बैठे हुए गुरु तख्त पर बैठे होते हैं, यानी राजा के तख्त पर बैठे हुए होते हैं, बहुत ही शुभ होते हैं। यहाँ पर बैठे हुए गुरु आपको बढ़िया नौकरी, बढ़िया व्यापार या कहें नौकरी और व्यापार में उच्च स्थान दिलाते हैं और आप हमेशा सुखी रहते हैं। आपके जीवन में अगर कष्ट आता है तो समाधान भी आता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे बैठा हुआ गुरु आपको हर प्रकार से खुशियां प्रदान करता है, घरेलू और पारिवारिक जीवन में भी अच्छा बना रहता है। यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति का बैठना बहुत ही शुभ है। अगर वो शुभ है और शुभ ग्रहों से दृष्टि पा रहे हैं या शुभ ग्रहों से युति कर रहे हैं तो फिर आपके लिए सोने पे सुहागा भी हो सकता है। आपको भी अगर अपनी जन्म कुंडली बनवानी है तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको अपनी अपॉइंटमेंट बुक करानी है तो भी आप दिए गए नंबरों पर संपर्क बुक करा सकते हैं। संपर्क करें दिए गए नंबरों पर और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराएं ताकि आप भी जान जाएं कि आपके भविष्य में क्या छुपा हुआ है। अब हम बात करते हैं एक छोटी सी कुंडली की, लेकिन इस छोटी सी कुंडली में वो बहुत कुछ लिखा हुआ है जो आप जानना चाहते हैं। इस छोटी सी कुंडली में वो लिखा है जो आपके दिमाग में चल रहा है कि मेरे जीवन में अच्छा वक्त कब आएगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में अच्छा वक्त कब आएगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आप सफल कब होंगे, आप ये जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में सारी खुशियां कब आएंगी, तो अभी इस जन्म कुंडली को बनवाएं। इसकी कीमत है 299 विद ऑल टैक्सेस मिलाकर।
और ये आपको पीडीएफ के रूप में WhatsApp पे भेजी जाएगी या फिर आपकी ईमेल आईडी पे भेजी जाएगी हिंदी अंग्रेजी भाषा में। और अगले 10 साल का प्रेडिक्शन होगा, कब क्या कैसे होगा, कौन करेगा कौन नहीं करेगा, क्या पहनना है, क्या खाना है, क्या रंग अच्छा है, क्या लकी कलर है, ये सब कुछ आपको बताया जाएगा। इसको मंगाइए, अभी ऑर्डर करिए, दिए गए नंबरों पे लिखिए एल वन इसका कोड है और 72 आवर्स के अंदर ये आपकी कुंडली आपको मिल जाएगी। कभी-कभी ज़्यादा वर्कलोड होने की वजह से विलंब हो सकता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसकी डिलीवरी आपको वक्त से हो जाए। अभी ऑर्डर करें और अपनी, अगर आप मुझसे बातचीत करना चाहते हैं फेस टू फेस या टेलीफोनिक अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराना चाहते हैं तो भी दिए गए नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। नमस्कार। ज्योतिष वो परम ज्ञान है जिसके माध्यम से आप अपने आज और कल को जान सकते हैं। ज्योतिष को लिखने वाले, बनाने वाले ईश्वर हैं और ईश्वर कभी भी गलती नहीं करते हैं, ये आपको भी पता है। तो अगर आपके जीवन में कुछ गलत हो रहा है, आपके जीवन में कुछ भी सही नहीं है, आप किसी भी परेशानी से परेशान हैं, वो परेशानी छोटी सी हो सकती है, वो बड़ी सी हो सकती है, तो उस समस्या का हल आपकी इस जन्म कुंडली में लिखा है कि इस परेशानी से कैसे आपको मुक्ति मिलेगी। तो आप भी अगर अपनी किसी भी परेशानी से मुक्ति पाना चाहते हैं, चाहे आप महिला हैं चाहे आप पुरुष हैं, तो ये जन्म कुंडली आपकी मदद कर सकती है 110%। तो इस जन्म कुंडली को मंगवाइए, ऑर्डर करिए और अपनी समस्या का समाधान इस जन्म कुंडली के पन्नों में पाइए, चाहे वो समस्या कोई सी भी क्यों नहीं हो। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपसे वादा करता हूं, आपकी समस्याओं का हल इस जन्म पत्री में छुपा हुआ है। पढ़िए और जानिए कि आपको आपकी परेशानियों से मुक्ति कब और कैसे मिलेगी। अभी ऑर्डर करें। नमस्कार।